ये जो 36 गड़ का दर्द है इसको कोई चुनाव से जोड़ कर देखे भी तो हो भी गलत है इसका चुनाव से कोई लेंदे नहीं है कोई शरुकार नहीं है और नकसल एंकाउंटर पर कॉंग्रस ने सवाल घड़े किये ये कहा कि बीजेपी नकसली के नाम पर आदिवासी को मार देती है पूरी जानकार ही आ जाए तब ही कुछ कहा जा सकता है एक तरफ बाचीत की अपील दूसरी तरफ मुढ़ेड दोनों बातें एक साथ नहीं चलती सरकार को ये साफ करना चाहिए कि सरकार चाहती क्या है रमन सरकार के समय नकसली घड़ना चरम पर थी और कॉंग्रस की सरकार में इस पर बहुत नीयन्पर्ण था पूरी तरह से कुछ कह पाना उचित नहीं है, क्योंकि ये नकसलियों को नाम में आदिवासियों को भी मार देते हैं, तो अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, अभी इस पर पूरी जानकारी आ जाया, तब हम कुछ कह सकता। अधिर करें सरकार जहिता है, फ्रफेल्च tat कि मारे लिए रृता की बात करते हैं और दूसरी तरफ नकसलीयों और को नकसलीयों से हो रहा है सधार्च नहीं चलते हैं, उनको अपनी बाते हैं मोरी चआते हैं, कुर double क्वारा हैं, लिएक करने में थाह gusta की शचाहिए, बीजापूर में मुटभेड में मारे गए नक्सलियों के शब जवान लेकर कैम्प लॉट आए हैं, यह उपरेशन तकरीबन 14 घंटे तक चला है, नक्सलियों से बड़ी मात्रा में गोला बारूध हतिहार बरामत किये गए इस उपरेशन को दंतेवारा सुक्मा और गए धेशनhole के सव को लाया गया यहाँ पर सामग्री बरामत की गई है जैसा कि आप देख रहे हैं कि अभी नक्सलियों के यहां पर रखे गए और साथ साथ यहां पर और काफी हत्यार ब्रामत हुए है इंडियन कंट्रि मेट के gráfic structure इसके अलावा करें यह होगे से खूए कि यहां पर वीम कर्णी का जहां अ टेसी छावानों को काफी नुख्षक तो learning इसके अलावा काफी संख्याम में कपड़े नक्ष्णियों के बरामद हुए है इसके अलावा जवानों के भी कपड़े बरामद हुए है इसके साथ साथ यहां पर दवाईयां जो नक्ष्णि संख्याम में उप्योग करते हैं वह उप्योग हैं यह मुटभेड जो है काफी बिशन मुटभेड थी करीब 14 घंटे तक जो है मुटभेड चली है यह बिजापूल का गंगालूल इलाके के पुडिया इलाका है जो काफी नक्ष्णि लाका है घना जंगल वाई लाका है तीनों जिले सुकमा दंते वाड़ा बिजापूल से डियार जी कोबरा और सुख्योग जवान करीब अब नक्ष्णि मारे गए हैं उनकी सिनाक्त हो गई है लेकिन पुलीस अधिकारी खुलासा करेंगे लेकिन अभी फिलाल जो है बारा नक्ष्णियों के सव यहां पर रखे गए हैं सदी चांडग नियो जेटें बिजापूल धमतरी जिले में पुलिस